हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Byju's Baroda T twenty challenge की जो मैच है TIT VS STA के बीच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम हम देखने वाले। जैसे कि मैं उस मैच को आप पहले से हाईलाइट करके आपको दिखा चुका हूँ, जिस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाया तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी है। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको दिखाते जाऊँगा किस किस को आपको लेना, किसको नहीं लेना और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, my team पर क्लिक करके पहली टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले टीम में देख सकते हैं दोस्तों, आ, मैंने ए मेनन को कीपिंग में लिया है, बाकी किसी और कीपर को मैं नहीं लेने वाला अभी फ़िलहाल। अगर बात करते हैं बैटिंग की, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए त्रिवेदी को लिया है, एल पडियार को लिया है, एच पटेल को लिया है, आर पटेल को लिया है। अगर गेंद ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, एस विश्वकर्मा, एस पांडे और एम मिस्ट्री। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर है और तीनों ने अभी तक, मतलब अभी तक जितने भी हमने प्लेयर लिए सभी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है। तो ज़रूर आप इन सब पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके बाद गेंदबाजी भी काफ़ी बढ़िया चूज़ कर ली है, सी गांधी को लिया है, डी पटेल को लिया है और ए जे महियाल को इस टीम में शामिल कर लिया है। तो आ, हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को आप अगर ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा हो, होगा, आपको फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। तो इसीलिए कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा और इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। इस टीम को मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर ले तो दोनों की दोनों ज़बरदस्त फॉर्म में है दोस्तों। और दोनों में से किसको आ, मतलब मैंने एस पांडे को कैप्टन बनाया और एम मिस्ट्री को वाइस कैप्टन बनाया। एस पांडे 800 के करीब पॉइंट दे चुके और मिस्ट्री भी काफ़ी ज़्यादा पॉइंट अब तक दे चुके हैं, यानी काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं दोनों के दोनों। और सबसे बड़ी बात तो ये कि दोनों के दोनों ऑलराउंडर है, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, क्योंकि ये डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में। इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। इसके अलावा अगर बात करें तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एस पांडे को ज़रूर कैप्टन बनाया, लेकिन आप किस कहीं ना कहीं एम मिस्ट्री को भी कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। इनको भी अपनी मतलब एक हाथ टीम में ज़रूर कैप्टन बनाइएगा दोस्तों। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि देख पा रहे हैं दूसरी टीम में मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया है, एस ठक्कर को, माफ़ कीजिएगा, आर ठाकुर को इस टीम में शामिल कर लिया है। उसके बाद अगर बात करें तो तीन ही बल्लेबाज है मेरे पास इस बार, एल पडियार, एम पटेल और एच देसाई। ये तीनों की मतलब सभी काफ़ी अच्छे फॉर्म में तीनों की तीनों, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, तो आप ज़रूर इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। अगर बात करें तो पिछले टीम में हमारे पास तीन ऑलराउंडर थे, लेकिन इस बार मैंने चार ऑलराउंडर्स को इस टीम में शामिल कर लिया। ऑफकोर्स मेरे पास एस विश्वकर्मा और एस पांडे तो है ही दोस्तों, एम मिस्ट्री को भी मैंने लिया ही है, लेकिन एच कटारमल को हम पिछले टीम में नहीं ले पाए थे, तो इस टीम में मैंने उनको शामिल कर लिया है। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। ऑफकोर्स हमको इस टीम को कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेने हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने मिस्ट्री को कैप्टन बनाया, जैसे कि आपको पहले ही बताया था कि इनको कैप्टन भी कहीं ना कहीं ज़रूर बनाएँगे। पिछले टीम में हमने इनको वाइस कैप्टन बनाया था और इस टीम में मैं उनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो काफ़ी लोगों का ध्यान इन पर, मतलब सिर्फ और सिर्फ वाइस कैप्टन के लिए ज़्यादा लोगों ने इनको बनाया। अगर कैप्टन की बात करें तो इनको थोड़ा कम परसेंटेज मिला है, तो अगर आप इनको कैप्टन बनाते हैं और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर हो सकती है। वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो एच देसाई जी हाँ दोस्तों, काफ़ी कंसिस्टेंसी से अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं जैसे पाँच, दस, पंद्रह, बीस, तो ज़रूर कहीं ना कहीं इनको कैप्टन भी बनाइएगा दोस्तों। काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और इनके फॉर्म का अगर फ़ायदा उठाना है तो कहीं ना कहीं कैप्टन या वाइस कैप्टन दोनों हमें इन्हें बनाना होगा। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि इन्हें आप अगर ज़्यादा टीम लगाते हैं तो कैप्टन ज़रूर बनाएगा। तो कुल मिला के ये टीम भी अच्छी खासी बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर से वही कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा और स्मॉल लीग के लिए थोड़ा कम यूज़ करेंगे तो जा कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। अगर ऐसा कर सकते हैं दोस्तों, अगर आप एक इस टीम पर एक लीग ग्रैंड लीग भी लगा दीजिए और एक स्मॉल लीग भी लगा दीजिए, यानी स्मॉल लीग अगर आप जीत सक जीतने तो वाले हैं ही, साथ ही साथ अगर ग्रैंड लीग अगर जीत जाते तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी रैंक मिल गई आ जाती है तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए कह रहा हूँ ये टीम दोनों लीग के लिए लगा दीजिए। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं दोस्तों। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव क्लोज कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट कर मत, आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं तीसरी टीम में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं दो कीपर को शामिल कर लिया। जी हाँ दोस्तों, वाई रमी की बात करें तो इतना ठीक ठाक परफॉर्मेंस है दोस्तों, इतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन एक आध टीम में हम उनको ज़रूर शामिल कर सकते हैं अगर, क्योंकि ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और हम अन्य एक भी टीम में नहीं लेते तो हमें पछतावा ना हो, इसलिए इस टीम में उनको मैंने शामिल कर लिया और उनके साथ साथ ए बेनन को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, यानी मेरे पास इस बार दो कीपर है।
ए मेनन ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया अब तक, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। दो कीपर होने की वजह से मेरे पास तीन ही बैट्समैन है, तीन ही ऑलराउंडर है और तीन ही गेंदबाज है। तो सबसे पहले बैटिंग की बैटिंग की बात करें तो टी बेदाड़े को लिया है, आर पटेल को लिया है और एच देसाई को लिया है। तो इस तरह से तीनों बैट्समैन काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, तीनों पर आप ज़रूर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो फिर से आप देख सकते हैं एस विश्वकर्मा और एस पांडे तो है ही दोस्तों, एम मिस्त्री को भी हमने ले लिया है। ये तीनों हमारे हर टीम में है दोस्तों, क्योंकि तीनों ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और कंसिस्टेंसी भी अच्छी रही है इनकी। बाकी और दूसरे अगर प्लेयर्स के कंपेयर करें तो इनकी ज़्यादा अच्छी रही है कंसिस्टेंसी, तो ज़रूर इनको इस, इस टीम में, इसी तीनों टीमों में मैंने शामिल कर लिया। अगर बात करें गेंदबाजी की तो सी गांधी है मेरे पास, डी पटेल और जे महियाल को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। पिछले दोनों टीमों में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप इसे ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए कम यूज़ कीजिएगा, ऐसा कुछ नहीं कहूँगा दोस्तों। आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और सेम फिफ्टी फिफ्टी यूज़ कर सकते हैं। तो आ, क्योंकि ये भी टीम काफ़ी अच्छी बनी है दोस्तों और मल्टीपल्स टीम आप जब तक ग्रैंड लीग में नहीं लगाते, जैसे पाँच दस पंद्रह बीस, तब तक आपका जीतना थोड़ा मुश्किल है दोस्तों। लेकिन अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं ग्रैंड लीग में तो आप मतलब आप कुछ ना कुछ दो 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 तीन तीन चेंजेस करके तो ज़रूर लगाएंगे ना दोस्तों। तो वो आपके पंद्रह बीस जो ऑप्शन रहेंगे उसमें से एक तो ऑप्शन आपका अच्छा पड़ेगा और आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। या फिर दो चार टीमें भी अगर आपके ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लेके आए तो भी काफ़ी प्रॉफिट हो सकता है। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा टीमें ग्रैंड लीग के लिए लगानी चाहिए दोस्तों। तो इस टीम को फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो अभी तक यहाँ पे मैंने विश्वकर्मा को कहीं भी कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो इस टीम में मैं उनको ज़रूर बनाऊँगा और वाइस कैप्टन जय महियाल को बना रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, विश्वकर्मा हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो ज़रूर हम इनको कैप्टन बना सकते हैं। और वाइस कैप्टन जय महियाल ने भी अच्छी खासी अब तक गेंदबाजी की है और अच्छी खासी विकेटें इनको मिलती है, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, एज अ वाइस कैप्टन को ज़रूर चूज़ कर सकते हैं। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करनी चाहिए तो ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर आपको लगता है कि गलत बने हैं तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि ऐसी कोई गुंजाइश है, क्योंकि मैंने काफ़ी अच्छी और सोच समझ के टीमें बनाई और अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन भी लगाए, तो मुझे लगता है कि ये अच्छी खासी टीमें हैं। I hope आपको भी पसंद आई होगी और अगर पसंद आया हो इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए। आखिर में ये कहूँगा दोस्तों कि अगर आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करते हैं तो कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूँगा। हालांकि ये मैच थोड़ा जल्दी है तो बता पता नहीं मैं सुबह जल्दी उठ के आपको बता पाऊँगा नहीं, लेकिन टीमें काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों, तो ज़रूर आप इसी तरह से लगाएं। I hope दोस्तों ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और पसंद आया तो आज के लिए इतना है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.